यहां पर एक और बड़ी खबर आपको दिखाना चाहूंगा। यूके के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा खुलासा, सीधे प्ले ऑन करें। यूक्रेन के खिलाफ युद्ध में रूस बदलने जा रहा है अपनी रणनीति। रूस अब रिहायशी इलाकों को ज्यादा से ज्यादा करेगा टारगेट, ये हमारे पास इंफॉर्मेशन है। बगल में प्लीज वो स्टिल दिखाएं, ये देखें, रूस के निशाने पर होंगे सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर, ये भी जानकारी है। रूसी हमलों के चलते अब बढ़ सकती है यूक्रेन में मानवीय त्रासदी, क्योंकि रशिया पैनिक में है, ये यूके की डिफेंस इंटेलिजेंस का कहना है। हालांकि उनकी अभी तक इंटेलिजेंस गलत तो नहीं हुई है, ये कोई नहीं दिखा सकता, लेकिन इसका मैं एक एविडेंस आपको दिखाने चाह रहा हूं, जरा सीधे दिखाएं। मरियोपोल में रूस का फिर रिहायशी इलाके में हमला हुआ है। स्टिल्स आपको हैरान कर देंगे, जरा ध्यान से देखें। रूसी हमले में कई बिल्डिंग्स हो गई हैं ध्वस्त। शॉट्स दिखाएं बगल में प्लीज, ये स्टिल्स देखें आप किस तरीके से हमले के बाद कुछ इमारतों में लगी आग, और इमारतों में मतलब आप सोचिए पूरे के पूरे सारे फ्लोर्स गायब हो गए। फुल फ्रेम पे जरा राहुल एक स्टिल दिखाएं, ये देखें आप, ये तो ये तो हैरान करने वाला है, पूरा का पूरा बिल्डिंग बीच में से गायब हो गया है, ऐसा लग रहा है। ये ये हमले की खबर है। मैं चाहूंगा ये दोनों ब्रेकिंग, दोनों विजुअल दिखाएं। ये देखिए, ये तस्वीरें हैं और ये उसका एविडेंस है। ये आपके सामने रशियन ब्रिटिश इंटेलिजेंस क्या कह रही है और यहां पर जो हालात हैं वो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। ये देखें आप किस तरीके से पूरा घटनाक्रम हुआ। इसके बाद मैं आपको एक और बड़ी खबर बता रहा हूं और उसके बाद मैं जनरल साहब के पास आ रहा हूं। रूसी हमलों का जवाब दे रही है यूक्रेन की सेना और यहां पर आप टेरिटोरियल लोकल टेरिटोरियल डिफेंस का काउंटर अटैक देखने को मिल रहा है। शॉट दिखाएं, हमले में रूसी सैन्य ट्रक को किया तहस नहस, ये देखें आप। बल्कि यहां पर इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये है, मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा, फुल फ्रेम पे शॉट दिखाएं जरा। यहां पर इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये है कि एक ट्रक दूसरे ट्रक को टो करके जा रहा था, इन्होंने दोनों ट्रक्स को उड़ा दिया, ये उसका एविडेंस है, ये देखें आप। और सब पे जी लिखा हुआ है, जो कि अभी एक बहुत बड़ा सिंबल बन चुका है। लेकिन अब हमारे जितने भी दर्शक हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एलिमेंट है और हमारे जो गेस्ट हैं उनके लिए भी बहुत इंटरेस्टिंग ये वैल्यू एडिशन होगा। सीधे प्ले ऑन करें। बीबीसी की एक रिपोर्ट आई है, उसका हवाला देते हुए मैं आपको बता रहा हूं रूस की सैन्य गलतियां। रूस की पहली गलती यूक्रेन को कम आंकना, नंबर वन, चेंज करें। दूसरी गलती यहां पर रूस सालाना रक्षा बजट रूस का साठ बिलियन डॉलर्स और यूक्रेन का सिर्फ चार billion dollars. Rahul full frame पे रखें आप, आप यहां पर। नेक्स्ट चेंज करें इसको। यहां पर जो हमारे सामने बड़ा इंटरेस्टिंग है वो ये है लेकिन रूसी टी फोर्टीन अरमाता युद्ध में नहीं दिखाई दिया। उन्होंने एक बहुत अच्छा टैंक दिखाया, बनाया। आप, मैं इसका प्रोनाउंसिएशन के लिए माफी चाहूंगा, टी फोर्टीन अरमाटा टैंक, जो कि मॉस्को में परेड में तो दिखा लेकिन युद्ध में नहीं दिखाई दिया। युद्ध में क्या दिखाई दिया वो मैं आपको बताना चाहूंगा। वो पुराना टैंक, वॉर जोन में टी सेवेंटी टू टैंक ही ज्यादा दिखाई दे रहे। ये भी अच्छा टैंक है लेकिन ये शिकार बनते जा रहे हैं। किसका? जैवलिन्स का। बख्तरबंद गाड़ियां और रॉकेट लॉन्चर युद्ध के लिए भेजे इन्होंने, ये अपनी गाड़ियां भेजी यहां पर। युद्ध की शुरुआत में रूसी वायुसेना को स्पष्ट बढ़त थी, लेकिन बढ़त गवा दी, शुरुआती बढ़त क्यों? लेकिन बाद में यूक्रेनी हवाई सुरक्षा प्रभावी होती गई। सबसे बड़ा बात है, इनका जो रेशो था वो करीब सिक्स टू वन या थ्री टू वन के आसपास बात बोल रहे थे। यहां पर देखें, मिशन कीव में नाकाम, होस्टोमेल एयरपोर्ट पर हमला कारगर नहीं रहा। स्टार्टिंग में बहुत जबरदस्त रेजिस्टेंस थी, उनको उम्मीद नहीं थी, बाद में कब्जा उन्होंने भले ही कर लिया हो। नेक्स्ट, अभिषेक भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे। कीव के ठीक बाहर हुई इस घटना से रूस को नुकसान पहुंचा। यहां पर एक और चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा, रूस अपने सैनिक और हथियार यहां नहीं उतार सका। कीव की अगर बात की जाए, ये सबके सामने जो विवेक सर ने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि ये दिखाई दे रहा है, ये स्ट्रेच ऑन हो रहा है, जो कर्नल डिनी ने आपको बताया था। रूस को अपनी ज्यादातर आपूर्ति सड़क मार्ग से करनी पड़ी, ये साफ दिखाई दे रहा है। लेकिन इसने ट्रैफिक जाम की स्थिति पैदा की और जाम का फायदा उठाकर यूक्रेन ने आसानी से उनको टारगेट किया, यह भी आप डिनाई नहीं कर सकते। फुल फ्रेम पे आ जाइए। यहां पर रूस की कई सैन्य गाड़ियां कीचड़ में फंसकर बेकार होती रही। जनरल सिन्हा थोड़ी देर पहले हमारे साथ थे, वो कहा जाता है जनरल मड, वहां पर उनको नुकसान के साथ साथ सैनिकों का हौसला भी टूट गया। एक और बड़ी बात, कीव अभी भी दूर है, अगर यह कहा जाए तो अलग नहीं, गलत नहीं होगा। रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण के लिए करीब एक दशमलव नौ लाख सैनिक लगाए। रूस ने यहां पर क्या हुआ, अब तक रूस अपनी दस प्रतिशत फोर्स को खो चुका है, यह कहा जा रहा है। यूक्रेन ने चौदह हजार रूसी सैनिक को मारने का दावा किया, लेकिन अमेरिका जो है वो कहता है ये इसका हाफ है। मैं बताना चाह रहा हूं आपको, अमेरिका ने कहा है वो इसका एग्जैक्टली हाफ है। कहा जा रहा है कि रूसी सैनिकों का मोराल गिर चुका है, यह भी फैक्ट है। इसीलिए कई रूसी सैनिक थके हुए हैं, भूख से परेशान हैं और अब सीरिया से सैनिक आ रहे हैं, अब अब नए सैनिक बुलाए जा रहे हैं। आपने देखा किस तरीके से सैनिकों को बुलाया गया है चेचनिया से। यहां पर चेंज करें उसको राहुल, यहां पर बड़ा तेजी से सीरिया लड़ाकों को जोड़ने की कोशिश हो रही है, इसीलिए नए हथियारों पर नजर। पुतिन युद्ध में कुछ नए हथियार आजमा सकते हैं, मदद के लिए चीन से भी संपर्क किया है, यह हमारे पास फैक्ट है। करीब जबकि यूक्रेन को पश्चिम से लगातार हथियार मिल रहे हैं। मैं ये फैक्ट्स, थोड़ा लंबा ग्राफिक्स था लेकिन मैं सीधे चलूंगा, मेरे साथ जनरल माथुर मौजूद हैं। जनरल माथुर, अभी के युद्ध में what is your assessment? आपको लगता नहीं है कि बहुत लंबा खिंच गया? और अब बड़ा सवाल यह है, सीरिया से रिजर्व फोर्सेस को बुलाया जा रहा है, चेचन विद्रोहियों को ऑलरेडी बुलाया गया है, मर्सनरीज ऑलरेडी आ चुके हैं। The war is not panning out the way it should be for Russia.
Absolutely right. ये वैसे ही मैं एक बात बताऊं आपको कि कोई भी वॉर जो है, किसी भी कहीं भी लड़ाई लड़ी गई हो पहले विश्व युद्ध से लेकर के आज तक या उससे भी पहले, कोई भी वॉर प्लान के मुताबिक नहीं जाती है। और जो बात कही जाती है कि वॉर की पहली कैजुअलिटी क्या होती है, some people say it is truth, but why I always say it is the plan. पहली casualty of your war is your plan. लेकिन जो रूस की गलतियां आपने गिनाई हैं वो लगभग तकरीबन थ्योरेटिकली सारी सही हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी गलती जो रूस ने हुई है वो मेरे हिसाब से वो ये थी कि रूस ने ये बात मानी, ये बात सोच के आए थे वो हमला करने के लिए कि यूक्रेन की जनता, और खास करके वो यूक्रेनी जनता जो कि या तो रूसी भाषा बोलती है या रूस के प्रति कहीं ना कहीं सहानुभूति रखती है, वो उनका साथ देगी, जो कि नहीं हुआ। और नहीं होने की वजह थी ज़ेलेंस्की का इंस्पायरेशनल लीडरशिप। लेकिन उसकी लीडरशिप के बारे में भी मैं आपको बाद में, मेरे अलग विचार भी हैं, मैं बताने की कोशिश करूंगा। तो सबसे बड़ी गलती ये हुई है रूस से कि जो उसको वहां के लोगों का जो जो मुखालफत मिल रही है, जो लोगों का डिटरमिन्ड अपोजिशन मिल रहा है, वो उनको आगे नहीं बढ़ने दे रहा है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अब ज़ेलेंस्की के पास बहुत ज्यादा तादाद में ultra modern anti tank and anti aircraft weapons आने शुरू हो गए हैं। बिल्कुल सही बात आपने कही थी, टोटल एयर सुपीरियॉरिटी थी Russia के पास बिगिनिंग ऑफ the battle, और वो air superiority has been dented to an extent. ऐसा नहीं है कि उनको अभी यूक्रेन के पास थोड़ा फेवरेबल हो गया है ना, है उन्हीं के पास, लेकिन it has been dented. उसकी वजह से क्या हो रहा है कि उनके ऊपर हेलीकॉप्टर्स में, एयरक्राफ्ट में और अन्य मशीनरी में नुकसान लगातार होता जा रहा है और वो बढ़ता चला जा रहा है। तीसरी बात जो है वो टेरिटोरियल आर्मी की है।
आप जो बता रहे हैं sir
टेरिटोरियल आर्मी जो होती है वो एक ट्रेंड फोर्स होती है। ट्रेंड फोर्स इसलिए होती है, लेकिन उनकी ट्रेनिंग जो है वो पार्ट टाइम ट्रेनिंग है। They go for training only two months और three months depending on what.
sir but that shows their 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 it shows their guts and will.
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे tv nine Bharatvarsh पर।